हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome to P D recipes. आज हम बनाएंगे बहुत ही पौष्टिक मूंग दाल का चीला। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पूर्णिमा और आप देख रहे हैं पीडी recipes. हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही पौष्टिक और बहुत ही हेल्दी रेसिपी जो कि बनी है मूंग दाल से। मूंग दाल का चीला जो कि बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत जल्दी ये नाश्ता बन जाता है, बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही पौष्टिक है। तो चलिए इसकी रेसिपी बताते हैं। आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए बनाते हैं मूंग दाल का चीला। ये देखिए, ये है मूंग दाल और मूंग दाल को हमने तीन चार घंटे पानी में भिगो के रख दिया, उसको अच्छे से धो लिया है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से फूल गई है, ये दबाने से ऐसे दब रही है। तो इस इस तरीके से अपने को मूंग दाल को अच्छे से भिगो लेना है करीब तीन चार घंटे। गर्मी के दिनों में दो घंटे में अच्छे से भीग जाती है और सर्दियों में तीन चार घंटे। इसको मिक्सी के पात्र में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए, ये मूंग दाल हमने निकाल ली है। इसमें हम डाल देंगे दो तीन कली लहसुन की और दो हरी मिर्चें हैं। ये कम तीखी है, तीखी मिर्च हो तो आप छोटी मिर्ची लीजिए, है ना। और साथ ही हम डाल देंगे इसमें थोड़ा हरा धनिया और थोड़ा सा नमक, आधा चम्मच जीरा। और अब इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। पहले ऐसे ही पीस लेंगे, फिर ज़रूरत पड़ी तो थोड़ा पानी डाल के हम पीस सकते हैं। ये देखिए, इसको हमने बिना पानी के पीस लिया है। ये साइड की दाल थोड़ी सी नीचे कर देंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, बहुत थोड़ा सा डालना है। इसको पीस लेते हैं। ये देखिए, पानी डालकर हमने इसे एक बार और पीस लिया। ये देखिए, बढ़िया अच्छे से पीस गया है, अच्छा बैटर बन गया है। इसको दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं।
ये जो मिक्सी का पॉट था इसमें थोड़ा पानी डालकर ये पानी इसमें डाल देंगे। ये हमने इसमें डाल दिया। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इससे हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छा दिखेगा। देखिए ये हरा धनिया हम इसमें अच्छे से मिला देंगे। अब इसमें आप चाहे तो थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर मिला दिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमने गैस पर तवा रख दिया, इसको अच्छा गर्म होने देंगे। ये बैटर देखिए मुझे थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा और पानी मिला देती हूँ। ये तवा अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे। तेल डाल दिया, सारे तवे पे फैला दिया और अब मैं ये तेल को वापस कटोरी में निकाल लिया है मैंने। अब इसके ऊपर हम ये बैटर डालेंगे। ये मैंने एक चम्मच बैटर लिया, बीचों बीच रखा, ये थोड़ा सा और दो चम्मच लिया और अब इसको इस तरीके से बीच से घुमाते हुए साइड में किनारे में ले जाएंगे। अभी हमने गैस की फ्लेम जो है वो एकदम लो पर रखी है। इसको हम थोड़ा सा मीडियम कर देंगे। गैस की फ्लेम थोड़ी सी मीडियम कर देंगे। इसके किनारे किनारे पे थोड़ा सा तेल लगा देंगे। ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा तेल डाल देंगे किनारे पे। इसके ऊपर भी थोड़ा सा तेल डाल देंगे और इसको ढककर पका लेंगे, ढक देंगे। करीब दो मिनट हो गए हैं।
किनारा छोड़ने लगा है चीला। अब इसके ऊपर हल्का सा तेल और लगा देंगे और अब इसको पलट देंगे। ये देखिए बहुत अच्छा कलर आया है। चलिए इस साइड से भी ढककर करीब हम दो मिनट के लिए पका लेंगे। ये देखिए दो मिनट हो गए हैं और ये मूंग दाल का चीला जो है अच्छे से पक गया है। देखिए पलट के देखते हैं, वाह। तो इसको एक तरफ से दो मिनट और दूसरी तरफ से दो मिनट इतना हमें इसे पकाना है। ये लीजिए तैयार है। ये हमने तवा पे थोड़ा सा तेल डाल दिया। अब हम इसमें डालेंगे बैटर। ये हमने बैटर डाला थोड़ा सा और इसको बीच से ऐसे घुमाते हुए किनारे तक हमें ले जाना है। इस तरह से हम ये बैटर फैला देंगे। इसमें डाल देंगे साइड में तेल, थोड़ा थोड़ा सा तेल डाल देंगे, ऊपर थोड़ा सा तेल डाल देंगे। अब इसको ढककर पकाएंगे। अगर चीला मोटा बनाते हैं तो ये बहुत सॉफ्ट बनता है और अगर चीला पतला बनाएंगे तो वो एकदम क्रिस्पी बनेगा, है ना। तो हमें तो चाहिए सॉफ्ट वाले चीले। तो ये हमारा चीला बनके तैयार हो गया है। देखिए अब आप कह रहे होंगे कि ये तो भी नॉन स्टिक तवा है और सादे तवे पे कैसे बनाएंगे। तो चलिए आपको हम सादे तवे पे भी बनाकर दिखा देते हैं। देखिए हम आपको सादे तवे पर भी बनाकर दिखा देते हैं। तवे को पहले खूब अच्छा गर्म करना है। अब इस पर डाल देंगे तेल, तेल डाल देंगे, एक्सेस तेल हटा देंगे। देखिए तेल डाल दिया और अब हम इसमें ये बैटर डालेंगे।
ये देखिए हमने डाला। तवा काफ़ी गर्म होना चाहिए और उसके बाद हम गैस कर देंगे कम। अब देखिए ऐसे हम इसे फैलाएंगे। ये हमने फैला दिया। थोड़ा सा साइड में तेल डाल देते हैं ताकि ये जो है पकड़ जो है ये छोड़ दे। ठीक है, इसको हम ढक देते हैं, एक मिनट इसे पकने देंगे अब। तो ये देखिए एक मिनट के करीब हो गया है, एक मिनट से ज़्यादा हो गया थोड़ा सा। गैस की फ्लेम मैंने कम रखी थी, अब मैंने गैस की फ्लेम थोड़ी बढ़ा दी है मीडियम पर। और देखते इसके किनारे छूटते हैं यानी। ये देखिए फ्रेंड्स, मूंग दाल का चीला बनाना बहुत आसान है। अब हमने गैस की फ्लेम ज़्यादा कर दी थी, अब एकदम लो पर कर देंगे। उससे क्या होगा, ये तवा गर्म होके जब ठंडा होगा तो ये जो है किनारे खुद ही छोड़ने लगेगा। ये देखिए, है ना, ये अलग हो गया चीला। इसके ऊपर थोड़ा सा तेल फैला देते हैं और इसको हम पलट देंगे। देखिए तवे पर भी बहुत अच्छा चीला बनके तैयार हो गया है। इस साइड से या तो ढक के पका लीजिए या ऐसे सेक लीजिए। तो इसको हम ढककर पका लेते हैं एक मिनट और। ये देखिए ये चीला बनके तैयार हो गया है।